e counselling को लेकर ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्योंकि पुराने वाले Sainik School में भी e-counselling होगी। जब से ये बात सामने आई है, कुछ पॉसिबिलिटीज सामने आ रही हैं कि ऐसा होता है तो फिर क्या-क्या हो सकता है। चूँकि अभी नोटिफिकेशन एनटीए की तरफ से या Sainik School सोसाइटी की तरफ से कोई भी नोटिफिकेशन नहीं है, तो अभी कंफर्म पता नहीं चल रहा है कि पुराने वाले Sainik School में जो e-counselling होगी आखिर वो होगी कैसे, क्योंकि नए वाले Sainik School का तो प्रोसेस हम लोग को पता है जैसा पिछले साल हुआ था, अब उसमें भी कुछ चेंज हो जाए तो नहीं कह सकते हैं। लेकिन जो भी बात सामने आ रही है और जो कुछ इन्फॉर्मेशन मिला है उसके आधार पर इतना तो कंफर्म लग रहा है कि Sainik School में एडमिशन का जो प्रोसेस होता था वो कम्प्लीटली अब चेंज होने जा कम्प्लीटली अब चेंज होने जा रहा है। जो भी बातें अब तक थी वो सारी हिस्ट्री हो जाएंगी और इस सेशन से ना नई हिस्ट्री की शुरुआत होगी। तो हम चाहते हैं कि जो भी पॉसिबिलिटीज़ हैं आप उनको अच्छी तरह थोड़ा समझें और इसके आधार पर कुछ होमवर्क आप लोग पहले कर लें, ताकि e-counselling के टाइम आप लोग जैसे ही counselling स्टार्ट करें तो आपको ये ना लगे कि अरे ये क्या-क्या ऑप्शन सामने में आ रहा है, आप क्या करें ना करें। तो सारी पॉसिबिलिटीज़ को आप लोग थोड़ा समझ लीजिए, उसके बेस पे थोड़ा होमवर्क कर लीजिए। उसमें हम भी थोड़ा सा सजेस्ट करेंगे आप लोगों को, यदि वो आप लोगों को अच्छा लगे तो उसके आधार पर भी आप लोग डिसीजन ले सकते हैं। सजेशन हम तीनों कैटेगरी के बच्चों के लिए देंगे। पहला वो जिन्होंने सिर्फ Sainik School को ऑप्ट किया था, दूसरी वो कैटेगरी जिन्होंने नए और पुराने दोनों Sainik School को ऑप्ट किया था अप्लाई करते समय, और तीसरा वो कैटेगरी जिसमें सिर्फ नए Sainik School वाले को बच्चे ने ऑप्ट किया था। तो सबसे पहले बात करते हैं e-counselling को लेकर कि पुराने वाले Sainik School में e-counselling होगी तो होगी कैसे। जनरली e-counselling में क्या होता है ना कि हम लोग को स्कूल चूज़ करने का मौका दिया जाता है, लेकिन पुराने वाले Sainik School में तो आपने अप्लाई करते टाइम ही ये पूछ लिया था कि आप किस Sainik School के लिए अप्लाई कर रहे हैं। हमेशा ऐसा ही, ऐसा ही होता आया है पहले भी, और जिसने अप्लाई किया जिस स्कूल में उसी में एडमिशन होगा, होना होगा तो उसी में होगा, नहीं तो नहीं होगा। लेकिन अब ऐसी बात सामने में आ रही है या ये पॉसिबिलिटी है कि उसको भूल कर ये फिर से पूछा जाए कि नहीं, आप फिर से बतलाइए कि आप किस Sainik School में अप्लाई करना चाहते हैं। दो चार जितनी भी नंबर्स बताए जाएंगे उसके हिसाब से बच्चे अप्लाई करेंगे उसमें। यदि ऐसा होता है तो इसका एक निगेटिव एस्पेक्ट सबसे पहले हम उसी को बता दे रहे हैं, उससे पॉजिटिव एस्पेक्ट भी है इसका और वो काफ़ी बड़ा है, लेकिन निगेटिव, निगेटिव है, छोटा सा बतला दे रहे हैं कि जो कम नंबर बच्चे, कम नंबर वाले बच्चे का भी एडमिशन जो कहीं-कहीं किसी स्कूल में हो जाता था वो शायद अब देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि हाई नंबर वाले बच्चे काफ़ी ज़्यादा हैं। हम देख रहे थे लिस्ट, जो Merit List निकली है उसमें तीन हज़ार तक का जो रैंक है वहाँ तक के बच्चों को भी ढाई सौ नंबर हैं, तो ऐसा नहीं कि बहुत नीचे चला जाएगा। तो ये हो सकता है कि जो हम लोग दौर देखते थे कि दो सौ नंबर वाले का भी या उससे कम नंबर वाले का भी किसी किसी कैटेगरी में किसी किसी स्कूल में हो जाता था, वो शायद अब देखने को हम लोगों को ना मिले। तो ये एक निगेटिव एस्पेक्ट है कि कम नंबर बच्चे, कम नंबर वाले बच्चे का एडमिशन शायद अब Sainik School सोसाइटी में देखने को ना मिले, यदि ऐसा होता है कि स्कूल, पुराने Sainik School में भी चूज़ करने का ऑप्शन दिया जाता है तो।
वो इसका बहुत बड़ा प्लस पॉइंट क्या होगा और ये काफ़ी अच्छा होगा कि जिन बच्चों को नंबर काफ़ी अच्छे आते थे और उनका जिस स्कूल में उन्होंने अप्लाई किया है उसमें यदि नहीं होता था ना तो उनको एडमिशन नहीं मिल पाता था। जबकि उसी समय ये बच्चे देख रहे हैं कि हमें 250 आया और मेरा एडमिशन नहीं हो पाया, जबकि 230 वाले को कोई Sainik School मिल गया। तो यदि एक जनरली सोचें तो ये अच्छा नहीं लगता था कि जिसको नंबर काफ़ी अच्छे आए उसका किसी Sainik School में नहीं हुआ और कम नंबर वाले का हो गया। तो ये एक जनरल डिस्ट्रीब्यूशन हो जाएगा। तो ये ठीक बात है कि रैंक वाइज है कि आपको नंबर अच्छे आए हैं तो आपको किसी न किसी Sainik School में एडमिशन मिलना चाहिए, आपको मिल रहा है, तो ये बात बिल्कुल सही है। लेकिन ये जो चेंज होगा ना, ये काफ़ी बड़ा चेंज हो जाएगा और अभी भी ऐसा लग नहीं रहा है कि ऐसा होगा, लेकिन फिर भी ये पॉसिबिलिटी हो सकती है, तो इसके लिए भी आप लोग रेडी रहें। अगली पॉसिबिलिटी, और यदि ये हो जाए तो काफ़ी अच्छा हो, वो ये हो, और ऐसा हो भी सकता है कि Sainik School सोसाइटी कहे कि आपने जिस स्कूल के लिए अप्लाई किया है वो प्रेफरेंस आपका रहेगा, वो स्टैंड में है, उसको हम चेंज करने नहीं जा रहे हैं। सबसे पहले हम उसी में देखेंगे आपका कि आपका एडमिशन होता है कि नहीं होता है। यदि हो गया सो गुड सो नाइस, यदि उसमें नहीं होता है तो आपको हम मौका दे रहे हैं कि आप दूसरे स्कूल में चूज़ कीजिए, आपको हम वहाँ भेज सकते हैं। उसमें कैटेगरी जो है सो मेंटेन रहेगी, home state other state category maintain रह सकता है। इसमें सीधी सी बात ये हो गई कि जो चीज़ प्रोसेस पहले था वो रहा, अब उसको हमने थोड़ा सा e-counselling में डाल दिया और एक प्लस पॉइंट आपको दे दिया कि यदि उसमें नहीं होता है तो आप दूसरे जगह हम आपको ऑप्शन दे रहे हैं, आप वहाँ के लिए भी अप्लाई कीजिए, यदि वहाँ के नंबर में आप फिट बैठते हैं तो आपका एडमिशन यहाँ हो जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात होगी। इससे जो ज़्यादा नंबर वाले बच्चे हैं ना, उन्होंने जो स्कूल ऑप्ट किया उसमें नहीं हुआ, ठीक बात है, लेकिन उनको दूसरी जगह का ऑप्शन मिल सकता है, उसको सेलेक्ट करना या रिजेक्ट करना उनके हाथ में होगा, ये अलग बात है। अगली बात जो कुछ और जो आशंकाएं हैं या है कि ये कैसे होगा, ये भी देखने वाली बात है कि पुराने वाले Sainik School में रिजर्वेशन है, पुराने वाले Sainik School में रिजर्वेशन है, कैटेगरी है, बॉयज़ एंड गर्ल्स की बात है, जबकि नए वाले Sainik School में ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई बॉयज़ एंड गर्ल्स नहीं है, कोई कैटेगरी टाइप नहीं है, कोई होम स्टेट अदर स्टेट ऐसा कुछ भी नहीं है, एकदम फ्री फॉर ऑल है। हाँ, एक दो स्कूल हैं सरकारी हैं, उनमें रिजर्वेशन ज़रूर है, लेकिन मैक्सिमम में नहीं ही है, सब कुछ फ्री फॉर ऑल है। तो देखने वाली बात ये होगी कि क्या यही चीज़ वो पुराने वाले Sainik School में भी कर दे रहे हैं, तो ऐसी संभावना बिल्कुल नहीं लग रही कि ऐसा होगा। या ऐसा हो सकता है कि जो पुराने वाले Sainik School में कैटेगरी रिजर्वेशन बॉयज़ गर्ल्स है, इसको भी वो नए वाले स्कूल में ले आए, तो ऐसा भी पॉसिबल नहीं लग सकता है, क्योंकि जो इंस्टीट्यूशंस प्राइवेट हैं, एनजीओ के द्वारा रन किए जा रहे हैं या कोई प्राइवेट स्कूल है, उस पर आप ये थोप नहीं सकते हैं कि आप रिजर्वेशन दीजिए ही दीजिए। तो ये, ये हो सकता है। और भी हो सकता है कि दोनों को अलग अलग रख दे कि नहीं चलो जो पुराने वाले Sainik School में जाएंगे उनके लिए रिजर्वेशन कोटा जो भी है एज it is रहेगा और नए वाले के लिए फ्री फॉर ऑल जैसा है वैसा रहेगा। कंडीशन जो कुछ भी हो, संभावनाएं और भी बहुत तरह की हो सकती हैं।
उसमें उसको डिटेल में बात करने लगेंगे ना तो दस तरह की संभावनाएं निकल जाएंगी। लेकिन इतना है कि क्वेश्चन मार्क बहुत बड़ा ज़रूर लगा हुआ है और एक चीज़ श्योर है कि जो भी चेंज होगा वो काफ़ी बड़ा होगा, इसमें कहीं कोई दो मत नहीं है और सारी चीज़ें बदल जाएंगी। वो जो लो कट ऑफ का दौर देखते थे ना, वो सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। अब हाई कट ऑफ का दौर ही हम लोग को देखने को मिलेगा। और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होगा कि अच्छे नंबर वाले बच्चे जिनका एडमिशन किसी न किसी तरह नहीं हो पाता था, उनको अब ऑप्शन ज़्यादा रहेगा, वो किसी न किसी Sainik School में एडमिशन ले पाएंगे यदि ऐसा होता है तो। अब बात आती है कि जो भी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं उसके आधार पर हमें अभी किस तरह से तैयार होना है। तो सबसे पहला सजेशन, वो किसी भी कैटेगरी में आ रहे हों, सबसे पहला मेरा सजेशन है कि यदि आपने सिर्फ Sainik School को ऑप्ट किया था अप्लाई करते समय कि हमें सिर्फ पुराने वाले Sainik School में एडमिशन लेना है, तो अभी तक जो रूल है उसके हिसाब से आपको नए वाले Sainik School e counselling में दिखाई नहीं देंगे, क्योंकि आपने उनको ऑप्ट ही नहीं किया था अप्लाई करते समय। दिखाई दे दें तो आश्चर्य की बात नहीं होगी, वो Sainik School सोसाइटी है, कुछ भी कर सकता है, वो कहेगा हो गया सो हो गया, हटाइए उसको, हम दे रहे हैं ऑप्शन, आप चूज़ कीजिए, नया पुराना सब मिला के एक जगह। तो ऐसा हो जाए तो और अच्छी बात है। तो आप एक लिस्ट तैयार करें कि यदि सिर्फ Sainik School सोसाइटी को हमने ऑप्ट किया है और यदि हमें स्कूल चूज़ करने का मौका मिलता है तो हम कौन-कौन सा स्कूल चूज़ करेंगे। ये काम जो नए और पुराने दोनों में जिसने ऑप्ट किया है वो भी करें, वो अपने लिस्ट में पांच पुराने Sainik School और पांच नए Sainik School रखें कि यदि ऐसा होगा तो हम करेंगे। और जिन्होंने सिर्फ नए Sainik School को ऑप्ट किया है वो नए वाले Sainik School की भी एक लिस्ट बना के रख सकते हैं। उनका क्राइटेरिया का बेस जो है वो कुछ भी हो सकता है। बहुत गार्जियन चाहते हैं कि हमारा इसी अपने ही स्टेट में हो तो हम दूसरे स्टेट में नहीं जाएंगे या बहुत दूर के स्टेट में नहीं जाएंगे, तो वो आप लिस्ट किस बेसिस पर बनाएंगे वो आपका डिसीजन होगा, वो तो हम हर एक सेपरेटली सबको नहीं बता सकते हैं। लेकिन एक चीज़ ज़रूर कहेंगे आपको कि जब आप लिस्ट बनाएं तो एक चीज़ ज़रूर ध्यान में रखें कि जो भी नंबर आपके कैंडिडेट को हो उसकी अकॉर्डिंग ही आप लिस्ट बनाएं, वो लिस्ट काफ़ी रियलिस्टिक होनी चाहिए। यदि आपके बच्चे को थोड़ा ऑन एन एवरेज मार्क्स है, सपोज कीजिए कि 230 के आसपास है, तो आप कोशिश करें कि जिस स्कूल का कट ऑफ बहुत हाई जाता है आप ज़बरदस्ती उसको अपने लिस्ट में एकदम टॉप में ना डालें, क्योंकि यदि आप डाल रहे हैं तो आप ये ठीक बात नहीं है। आप खुद ही ये समझ के ना कि उसमें तो होने को है नहीं तो हम क्यों डाल रहे हैं, तो आपका लिस्ट में रियलिस्टिक नहीं हो पाएगा। तो जिस भी तरह के नंबर आपके कैंडिडेट को आए हैं उसी के बेस पर आप स्कूल को चूज़ करें। ये आप कहीं से भी नेट पर ना, इंटरनेट पर बहुत सारा ऐसा वीडियो है जहाँ पता चल सकता है आपको कि किस स्कूल में किस नंबर के आसपास के बच्चों का एडमिशन होता है, इसको हम लोग कट ऑफ कहते हैं। तो कट ऑफ के अकॉर्डिंग ही आप अपना जो बच्चे का नंबर आया है उसके हिसाब से आप एक लिस्ट तैयार करें। यदि आपको पता है कि इस स्कूल में एडमिशन जो है सो 250 प्लस में होता है और आपके बच्चे को यदि 230 नंबर आया है तो उस स्कूल को आप फर्स्ट लिस्ट में ना दें, क्योंकि वहाँ पर ना रिजेक्शन का चांस ज़्यादा हो जाएगा। थोड़ा सा नीचे आकर आप पाँच स्कूल को सेलेक्ट करें जिसमें आपको सेलेक्ट होने का ऑप्शन बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो इसी तरह से नए वाले Sainik School में भी आप उसको चूज़ कीजिए और एक लिस्ट बनाकर रख लीजिए पहले से ही, और जितनी भी पॉसिबिलिटीज़ हम बतला रहे हैं इसको ध्यान में रखते हुए आप लिस्ट बनाइएगा। और होने के लिए कुछ भी हो सकता है, मैक्सिमम ये हो सकता है जहाँ पर आपको सबसे ज़्यादा दिक्कत हो सकती है, मैक्सिमम Sainik School सोसाइटी यही कर सकता है कि वो पुराने वाले Sainik School में भी फ्री फॉर ऑल कर दे, कहे कि हमने जो पूछा था आपसे कि आप किस स्कूल के लिए अप्लाई कर रहे हैं उसको भूल जाइए, हम दोबारा पूछ रहे हैं, नए और पुराना सारा स्कूल जो है सो एक ही जगह है, आप इसको एक जगह मानिए और जो भी स्कूल आपको चूज़ करना है आप इसमें से चूज़ कर लीजिए। इसी के अकॉर्डिंग आप अपना लिस्ट तैयार कीजिए। लिस्ट में आप 10 स्कूल रखिए, 10 स्कूल में 5 आप पुराना वाला और 5 नया वाला Sainik School का लिस्ट आप डाल सकते हैं। इसके लिए आप बिल्कुल तैयार रहें। हो सकता है कि नोटिफिकेशन आ जाए तो चीज़ें पहले क्लियर हो जाएंगी, हो सकता है कि नोटिफिकेशन बहुत लेट से आए या ना आए, हो सकता है कि जब आपकी काउंसलिंग पोर्टल स्टार्ट हो और आप जब जाएँ काउंसलिंग करते समय तो ऐसा ना ऑप्शन आपके सामने आने लगे कि आप कहें कि ये क्या हो रहा है, इसके बारे में तो हमने सोचा ही नहीं था। तो जो कुछ भी पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, और इसके अलावा भी बहुत सारी सोच है जो आ रही है दिमाग में, उसके बारे में कितनी बात करें, लेकिन जो मेन मेन था वो हम बतला दे रहे हैं आपको। आप इसी इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए एक लिस्ट तैयार जरूर कर लें, वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होगी कि आप Sainik School का एक लिस्ट तैयार करें और रेडी रहें कि यदि हमारे पास कैसा ऑप्शन आता है तो उसी हिसाब से हम इसमें अप्लाई करेंगे। इसके बाद यदि कुछ नोटिफिकेशन आता है तो उसके बारे में भी हम ज़रूर आपको डिटेल में बतलाएंगे कि क्या कैसे प्रोसेस होगा, और हम कोशिश करेंगे कि एक e-counselling कैसे होती है, उसमें क्या-क्या प्रोसेस होता है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा जानना आपके लिए। उसके बारे में एक दो दिन के अंदर में ही हम एक और वीडियो आएंगे जो e-counselling प्रोसेस पर डिपेंड होगा, उसी के बारे में एक और वीडियो लेकर आपके सामने आएंगे।